Welcome back दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम रिव्यू करेंगे kia sonet के anniversary edition का। रिसेंटली लॉन्च हुआ है, एच टी एक्स जो नॉर्मल वेरिएंट आता है उसी के ऊपर बेस्ड है, कुछ कॉस्मेटिक चेंजेस के साथ इसको लॉन्च किया गया है। पेट्रोल और डीजल दोनों ही प्रकार के फ्यूल ऑप्शन मिल जाते हैं। पेट्रोल के अंदर आपको टर्बो इंजन मिलता है जिसमें सिक्स स्पीड आपको I am T और seven speed D C T transmission offer किया गया है। साथ ही डीजल के अंदर आपको ऑटोमेटिक और मैनुअल दोनों ही वेरिएंट ऑफर किए गए हैं। ये सिक्स स्पीड I am T वाला वेरिएंट है जिसका एक शोरूम कॉस्ट ten lakh seventy nine thousand rupees है। तो चलिए देखते हैं इस anniversary edition में आपको फीचर कौन-कौन से मिल जाते हैं। ब्लैक कलर के साथ इस कार का लुक बहुत ही ज़बरदस्त है। Features की बात कर लें तो इसके अंदर आपको क्राउन ज्वेल शेप के अंदर एलईडी प्रोजेक्टर, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स दिए गए हैं। साथ ही यहाँ पे आपको हार्ट बीट डिजाइन के अंदर इसके डे टाइम रनिंग लैम्प्स भी मिल जाते हैं जो कि work as a turn indicator भी करते हैं। किया सिग्नेचर आपको टाइगर नोज ग्रिल मिलती है जिसके बीच में आपको ऑरेंज इंसर्ट्स दिए गए हैं। यहाँ पे आपको anniversary edition की बैजिंग मिल जाती है। लोअर पोर्शन आपको डायमंड नर्लिंग पैटर्न डिजाइन के साथ दिया गया है क्रोम इंसर्ट के साथ, जो कि दोनों हेडलैम्प्स को आपस में कनेक्ट करता है। फॉग लैम्प भी आपको मिल जाते हैं क्रोम के सराउंड के साथ। हेलोजन प्रोजेक्टर आपको फॉग लैम्प्स दिए गए हैं। नीचे की तरफ आपको मिल जाती है बिल्कुल ही नई इसकी स्किड प्लेट। इन स्किड प्लेट्स को बुल की सींगों की तरह इंस्पायर्ड किया गया है। इसके ऊपर भी आपको ऑरेंज के एक्सेंट्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों ओवरऑल कहें तो फ्रंट से इस कार का लुक बहुत ही जबरदस्त है। न्यू किया का लोगो दिया गया है, स्लीक डिजाइन में इसका बोनेट मिल जाता है। ट्विन आपको मैनुअल वाइपर्स, वाइडर सी विंड स्क्रीन दी जाती है। साइड से भी इस कार के लुक में आपको कहीं से भी कोई कमी नजर नहीं आएगी। सोलह इंच के प्रोफाइल के साथ आपको यहाँ पर dual tone diamond cut alloy wheels offer किए जा रहे हैं, जिसके बीच में आपको अगेन ऑरेंज का इंसर्ट दिया गया है। कार में एसयूवी के स्टांस को बढ़ाने के लिए व्हील आर्च और बॉडी साइड क्लैडिंग ऑफर की गई है। यहाँ पर भी आप देखें तो न्यू डिजाइन के अंदर आपको साइड स्किड प्लेट देखने को मिल जाएगी। इस पर भी आपको ऑरेंज के इंसर्ट्स मिल जाते हैं। ऊपर की तरफ आते हैं तो यहाँ पर आपको I am T की बैजिंग की गई है। साथ ही outside rear view mirror body colour के हैं, जिसके ऊपर साइड टर्न इंडिकेटर मिल जाता है। इन मिरर्स को आप इलेक्ट्रिकली एडजस्ट और फोल्ड भी कर सकते हैं। यहाँ पर उसके कंट्रोल्स आपको मिल जाते हैं। बाहर आते हैं तो यहाँ पर आपको डोर हैंडल्स क्रोम फिनिश के साथ दिए गए हैं, जिसके ऊपर रिक्वेस्ट सेंसिंग का आपको बटन भी मिल जाता है। ऊपर की तरफ देखें तो यहाँ पर आपको सिल्वर कलर के अंदर इसकी रूफ रेल्स दी गई हैं, कुछ इस तरीके से। सनरूफ आपको मिल जाता है इस वेरिएंट के अंदर। कार के फ्रंट में आपको डिस्क और रियर में ड्रम ब्रेक्स ऑफर की गई हैं। सी पिलर के पीछे आपको पियानो ब्लैक का एक इंसर्ट डिजाइन भी मिल जाता है। शार्क फिन टाइप आपको इसका रेडियो एंटीना मिलता है बॉडी कलर के साथ। Integrated spoiler with high mounted stop lamp offer किया गया है। रियर विंड स्क्रीन काफी प्लेन है, लेकिन यहाँ पर आपको रियर डिफॉगर्स मिल जाते हैं। वाइपर और वॉशर आपको नहीं दिए गए। रियर टेल लैम्प्स को आपस में कनेक्ट करती हुई एक रिफ्लेक्टर लाइन मिल जाती है, जिसके बीच में आपको रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट की गई है।
एलईडी रियर टेल लैम्प्स आपको दिए गए हैं कुछ इस पोजीशन के साथ, जिसके ऊपर आपको हार्ट बीट डिजाइन भी देखने को मिल जाता है। एक तरफ आपको सोनेट की बैजिंग मिल जाती है, बीच में किया का लोगो और इधर की तरफ आपको TGDI की ब्रांडिंग की हुई है। बम्पर के दोनों कोनों पर आपको रियर रिफ्लेक्टर्स मिल जाते हैं, साथ ही दो पॉइंट्स के ऊपर इसके रिवर्स पार्किंग सेंसर्स भी ऑफर किए गए हैं। लोअर पोर्शन के ऊपर आपको piano black and dual muffler design के अंदर इसकी रियर स्किड प्लेट ऑफर की गई है, जिसके ऊपर आपको सिल्वर और ऑरेंज के इंसर्ट्स देखने को मिल जाते हैं। बात कर लें इस कार के अंदर मिलने वाली कीज की, तो इसके अंदर आपको दो बहुत ही छोटी सी प्यारी सी जो है कीज मिल जाती हैं, जिसमें आपको लॉक अनलॉक, होल्ड और बूट रिलीज का बटन दिया जाता है। पीछे की तरफ किया की ब्रांडिंग मिल जाती है। चलिए अब चलते हैं इस कार के Interior प्रोफाइल में और देखते हैं वहां पे आपको कौन-कौन से फीचर मिलते हैं। तो दोस्तों कंप्लीट Interior आपको इस कार के अंदर डुअल टोन फिनिश के अंदर ऑफर किया गया है, जहां पर आपको ब्लैक एंड बेज कलर का कॉम्बिनेशन ऑफर किया गया है। चलिए बात कर लेते हैं ड्राइवर साइड डोर से। सबसे ऊपर आपको ट्विटर की प्लेसमेंट मिलती है। Inside door handle silver finish के साथ दिए गए हैं। डोर पैड के ऊपर आपको लेदर का फिनिश दिया गया है, साथ ही यहाँ पे आपको व्हाइट स्टिचिंग यूज की गई है। आगे की तरफ आउटसाइड रियर व्यू मिरर के कंट्रोल मिल जाते हैं। पीछे की तरफ आपको चारों पावर विंडो दी गई है। Driver side window auto up and down और एंटी पिंच के फीचर के साथ मिलती है। डोर पॉकेट्स में अम्ब्रेला होल्डर, यूटिलिटी स्पेस और बॉटल होल्डर प्रोवाइड किए गए हैं। स्पीकर मिलते हैं चार और ट्वीटर मिलते हैं दो इस वेरिएंट के अंदर।
बात करें Interior Features की दोस्तों, तो यहाँ पे आपको डी कट शेप के अंदर इसका स्टीयरिंग व्हील मिल जाता है। नीचे सोनेट की आपको ब्रांडिंग की गई है, लेदर का ट्रीटमेंट है, कुछ इस तरीके से काफी अच्छी ग्रिपिंग आपको मिल जाती है। इस तरफ आपको क्रूज और एमआईडी कंट्रोल दिए गए हैं, दूसरी तरफ आपको ऑडियो एंड कॉलिंग कंट्रोल्स मिल जाते हैं। वॉइस कमांड का फीचर भी आपको दिया गया है। एक किया का आपको यहाँ पे ब्रांडिंग मिल जाती है, साथ ही एक एयरबैग आपको इधर मिलता है, दूसरा एयरबैग आपको को ड्राइवर साइड में दिया गया है। इस वेरिएंट के अंदर आपको टोटल दो एयरबैग ही ऑफर किए जाते हैं। इसके अलावा इस स्टीयरिंग व्हील को आप अपने कन्वीनियंट के हिसाब से जो है वो टिल्ट वे में भी एडजस्ट कर सकते हैं कुछ इस तरीके से। इस साइड में देखें तो यहाँ पे आपको साइड एसी वेंट है, सिल्वर के फिनिश के साथ यहाँ पर भी डायमंड नर्लिंग पैटर्न डिजाइन दिया गया है। यहाँ पर आपको हेडलाइट लेवलिंग का स्विच मिल जाता है, ESP control, engine start stop का बटन दिया गया है। नीचे आपको फ्यूज बॉक्स वगैरह दिए गए हैं, हुड रिलीज का एक लीवर मिल जाता है, आईएमटी है, दो पैडल मिलते हैं, कोने में एक डेड पैडल भी प्रोवाइड किया गया है। इस तरफ देखेंगे तो यहाँ पे आपको फ्यूल लिड ओपन करने के लिए एक लीवर भी मिलता है। चलिए आते हैं अब इस कार के डैशबोर्ड के ऊपर। तो कंप्लीट इस कार का जो डैशबोर्ड है वो आपको डुअल टोन के फिनिश में मिलता है, जहां पे आपको black and light cream colour offer किया गया है। डुअल टोन का आपको कंप्लीट पैटर्न डिजाइन यहां पर देखने को मिल जाता है। बात करें इस कार के इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर की, तो यहाँ पे आपको डोर ओपन वार्निंग वगैरह मिल जाती है और स्टार्ट करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का जो इंटरफेस है वो आपको देखने को मिलता है। यहाँ पे सबसे पहले ये चेकिंग लेता है।
ये देखिए इधर की तरफ आपको स्पीडोमीटर दिया गया है, low fuel warning, shipping mode वगैरह जितने भी आपको प्रोवाइड किए गए हैं। इधर टैकोमीटर है, आपको इधर की तरफ इसके टेम्परेचर गेज मिल जाता है, फ्यूल का इंडिकेशन मिल जाता है, साथ ही कितने किलोमीटर कार रन हुई है उसका इंडिकेशन आपको यहाँ पर मिल जाता है। बाकी इंडिकेशन एक्सेस करने के लिए आपको यहाँ पे कंट्रोल दिया गया है। बात करें म्यूजिक सिस्टम की तो दोस्तों यहाँ पर आपको कंप्लीट जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर और म्यूजिक सिस्टम का पैनल है वो पियानो ब्लैक फिनिश में दिया गया है। यहाँ पर आपको 8 इंच का जो अल्केमी साउंड सिस्टम प्रोवाइड किया गया है और इस म्यूजिक सिस्टम के अंदर आपको एंड्रॉइड ऑटो मिल जाता है, एप्पल कारप्ले कनेक्टिविटी मिल जाती है, ड्राइव रियर व्यू मॉनिटर आपको प्रोवाइड किया गया है जो कि वही गाड़ी चलते हुए यूज़ कर सकते हैं जिसको आप। और इसके अलावा इसमें आपको reverse parking camera with sensors भी प्रोवाइड किए गए हैं। नीचे की तरफ आते हैं तो सेंटर एसी वेंट आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके का। इसके सराउंड में आपको सिल्वर के फिनिश मिल जाते हैं, डायमंड लिंक पैटर्न डिजाइन दिया गया है, ऑटोमेटिक टाइप आपको इसका क्लाइमेट कंट्रोल दिया गया है कुछ इस तरीके से, और एक वार्निंग हजार्ड लाइट स्विच भी प्रोवाइड किया गया है। कंप्लीट ये आपको पियानो ब्लैक के फिनिश में मिल जाता है। नीचे की तरफ आते हैं तो यहाँ पे आपको फोन स्टोरेज स्पेस दिया गया है, साथ ही यहाँ पे एक चार्जिंग सॉकेट, यूएसबी पोर्ट और एक ट्वेल्व वी का आपको चार्जिंग सॉकेट भी प्रोवाइड किया जाता है। यहाँ पे देखें तो ये है 6 स्पीड आईएमटी ट्रांसमिशन, जिसके अंदर आपको आ, सिल्वर के फिनिशेस देखने को मिल जाएंगे, डायमंड लिंक पैटर्न डिजाइन दिया गया है। पार्किंग ब्रेक लीवर है क्रोम टिप के साथ, ट्विन कप होल्डर, एक फोन स्टोरेज स्पेस है और ये आपको आर्मरेस्ट स्पेस को जितना मिलता है। आर्मरेस्ट फिक्स टाइप का है, इसके ऊपर किसी प्रकार की आपको कुशनिंग वगैरह प्रोवाइड नहीं की गई है। तो कंप्लीट Interior अगर देखें तो anniversary edition का जो कंप्लीट Interior है वो एज इट इज़ है, जो कि एच टी एक्स वेरियंट का आपको मिलता है। यहाँ देखें तो सनवाइजर के अंदर आपको एक ticket holder, inside rear view mirror जो है वो आपको डे नाइट टाइप एडजस्टमेंट के साथ है, इसको आप एडजस्ट कर पाएंगे। यहाँ पे आपको एक सनग्लास होल्डर दिया गया है, कैबिन लैंप्स आपको मिल जाते हैं हेलोजन टाइप के। कैबिन के अंदर आपको दो जगह पे प्रोवाइड किए गए हैं, एक सेंटर में भी आपको मिल जाता है कुछ इस तरीके से। इसके अलावा ड्राइवर साइड में भी आपको एक जो है वैनिटी मिरर दिया गया है जिसमें आपको सनवाइजर मिल जाता है। और ये एच टी एक्स वेरिएंट है I am T के साथ, इसमें आपको सनरूफ भी मिल जाता है कुछ इतने स्पेस के साथ और वन टच के फीचर के साथ है ये। वन टच आपको ओपन ये दिया गया है कुछ इस तरीके का आपको इसके अंदर व्यू आता है। चलिए इसको कर देते हैं बंद। और इधर देखें तो यहाँ पे आपको मिल जाता है कोलैप्सिबल टाइप एक ग्रैब हैंडल और इसका चेक कर लेते हैं ग्लोव बॉक्स। तो कुछ इतने स्पेस के साथ आपको इसका ग्लोव बॉक्स दिया गया है। कूलिंग वगैरह आपको जो है वो सोनेट के किसी भी वेरिएंट के अंदर नहीं मिलती ग्लोव बॉक्स के अंदर, तो नॉर्मल ग्लोव बॉक्स आपको ये मिल जाता है।
सीट्स की बात करें तो यहाँ पर आपको फैब्रिक प्लस लेदर सीट का इंसर्ट मिल जाता है। बेज कलर की सीट्स हैं जहाँ पर आपको ये यहाँ पे आपको लेदर का इंसर्ट मिलता है, व्हाइट कलर की स्टिचिंग दी गई है और इन सीट को आप recline decline, height up and down और यहाँ से फॉरवर्ड बैकवर्ड कर सकते हैं। अच्छी बात यह है कि आगे वाले जो हेडरेस्ट हैं वो आपको एडजस्टेबल दिए गए हैं। तो दोस्तों फ्रंट में ओवरऑल आपको काफी Features मिल जाते हैं। एक बार रियर प्रोफाइल भी चेकआउट करते हैं कि वहां भी आपको कौन कौन से Features दिए गए हैं।
तो रियर का आप लुक देख सकते हैं, फ्रंट की तरह ही रियर का भी प्रोफाइल है, डुअल टोन का आपको यहाँ पर डोर पैड मिल जाता है। Interior का भी सेम आपको थीम रखा गया है। और सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इसके डोर से। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो आपको सनशेड कर्टन मिल जाता है कुछ इस तरीके से। दोनों ही साइड रियर विंडोज पर आपको ये दिए गए हैं। नीचे की तरफ आते हैं, inside door handle silver finish के साथ है, डोर पैड है, उसके ऊपर एक पावर विंडो कंट्रोल है, लेदर का आपको इंसर्ट दिया गया है व्हाइट स्टिचिंग के साथ। और यहाँ पे आपको बॉटल होल्डर, यूटिलिटी स्पेस और एक स्पीकर की जो प्लेसमेंट है वो दी गई है। रियर सीट चेक करते हैं तो यहाँ पे आपको रियर सीट में कुछ इतना स्पेस ये ऑफर करती है। हेडरेस्ट यहाँ पर भी आपको जो रियर वाले हैं वो भी एडजस्टेबल टाइप के दिए गए हैं। बीच में आपको एक सेंटर आर्मरेस्ट मिल जाता है जिसके ऊपर ट्विन कप होल्डर्स आपको दिए जाते हैं। चाइल्ड सेफ्टी के लिए आपको यहाँ पर आइसोफिक्स चाइल्ड एंकर पॉइंट्स मिल जाते हैं। और बेड का देखते हैं कितना कुछ स्पेस आपको ये मिल जाता है। तो सीट को बिल्कुल पीछे किया हुआ है, उसके बाद आपको कुछ इतना स्पेस जो है वो ये ऑफर कर रही है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो ठीक ठाक यहाँ पर आपको स्पेस जो है वो प्रोवाइड किया गया है। रियर सीट कंफर्ट के लिए आपको रियर एसी वेंट मिल जाते हैं, सिल्वर फिनिश के साथ दिए गए हैं। नीचे फोन स्टोरेज और एक चार्जिंग सॉकेट भी प्रोवाइड किया गया है यूएसबी टाइप का। यहाँ पर देखें तो यहाँ पे आपको कोलैप्सिबल टाइप ग्रैब हैंडल मिल जाता है। बीच में एक कैबिन लैंप है हेलोजन वाला, इस तरफ भी आपको ग्रैब हैंडल है विद कोट हुक दिया गया है। साथ ही दोस्तों रियर सीट आपको बेंच फोल्ड फीचर के साथ मिलती है। सपोज कीजिए आपको बूट स्पेस की ज्यादा रिक्वायरमेंट है तो इस सीट को आप कुछ इस तरीके से जो है वो डाउन भी कर सकते हैं। चेक कर लेते हैं इस कार का बूट। यहाँ पे रिवर्स पार्किंग कैमरे की प्लेसमेंट की गई है। बूट ओपन करने के लिए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक आपको एक बटन मिल जाता है, ट्रंक ओपनर कुछ इस तरीके का। पार्शियल ट्रे है रियर में आपको मिलती है। 392 लीटर्स का एक बहुत ही बेहतरीन सेगमेंट वाइज बेस्ट आपको यहाँ पर बूट स्पेस मिलता है। काइगर के बाद सबसे ज्यादा बूट स्पेस यही कार आपको ऑफर करती है। यहाँ पे आपको ग्रोसरी हुक दिया गया है। साथ ही यहाँ पे आप देखेंगे तो एक बूट लैम्प भी आपको प्रोवाइड किया गया है आपके कन्वीनियंस के लिए। पार्शियल ट्रे रिमूवेबल है। जो स्पेयर व्हील है वो आपको यहाँ पर मिल जाता है। यहाँ पर आपको एक इंच छोटा पंद्रह इंच का स्टील रिम दिया गया है 195 के प्रोफाइल के साथ में।
पेट्रोल के साथ आपको 1.0 लीटर का टर्बोचार्ज इंजन मिलता है जो कि 120 पीएस की पावर और 172 एनएम का टॉर्क प्रोड्यूस करता है। यहाँ पे आपको 6 स्पीड आईएमटी और 7 स्पीड डीसीटी ट्रांसमिशन ऑफर किए गए हैं। सेफ्टी के लिहाज से इस कार के अंदर आपको dual front airbag, ABS with EBD, electronic stability control, hill assist control, brake assist जैसे कई सारे सेफ्टी Features प्रोवाइड किए गए हैं। बाकी दोस्तों अगर आप दिल्ली एनसीआर से हैं, स्पेशली फरीदाबाद, तो आप इन नंबर्स पर कॉन्टैक्ट करके किया की किसी भी कार के बारे में जानकारी हासिल कर सकते हैं। Thanks for watching Vahan official.